नमस्कार, मैं कपीश भल्ला और आप देख रहे हैं UDAIPUR KHABAR। ना तो अभी वर्तमान में बरसात का दौर शुरू हुआ है और नई गर्मी की कोई ऐसी ऋतु आई है जिसकी वजह से देहली गेट पर इस तरह से पानी की भराव क्षमता बढ़ने लग रहा है। ये सब कमी है तो किसी और की नहीं, उन जिम्मेदार अधिकारियों की, कर्मचारियों की है जो स्मार्ट सिटी के तहत उदयपुर को स्मार्ट बनाने के प्रयास करते हुए हर पल कहीं न कहीं नजर आ जाते हैं। ये नज़ारे हैं देहली गेट पर उन दुकानों के बाहर के जिनका नाम है बावर्ची, दया और मीरा। इन दुकानों के बाहर आए दिन इस तरह के नज़ारे बने रहते हैं क्योंकि इनकी दुकानों के अंदर स्वादिष्ट व्यंजन यहाँ पर बनते हैं जिनको खाने के लिए और पूरा शुल्क के सहित खाने के लिए लोग गुजरात, बॉम्बे, देश विदेश शहर से रोजाना यहाँ आते हैं और सारे स्वादिष्ट व्यंजन खाने के बाद उनकी जो गंदगी होती है वह पानी के चेम्बर के माध्यम से, हालाँकि इनका एक अपना एक चेम्बर होता है, ग्रीस चेम्बर, उस ग्रीस चेम्बर को बनाना नियमों के तहत बहुत आवश्यक है, लेकिन यहाँ दिखावे मात्र के लिए एक छोटा सा ग्रीस चेम्बर को बनाया गया है और होटल के बाहर लगाया गया है। ऐसे में जब भी अधिकारी मौके पर पहुँचते हैं तो दुकानदार यहाँ पर ग्रीस चेम्बर को बता देता है और उसी दिख-, दिखाई, दिखाए हुए दिए चेम्बर को देखकर वो संतुष्ट होकर मौके से चले जाते हैं। ऐसे में यहाँ सबसे बड़ा सवाल है कि जब शहर की सबसे प्रतिष्ठित ये दुकानें हैं जहाँ पर देश विदेश से लोग आते हैं, तो इनके यहाँ पर किस तरह के नियम कायदों से चेम्बर बनना चाहिए उसका पूरी तरह से ध्यान उन जिम्मेदार अधिकारियों को भी रखना चाहिए। यह हालात यहाँ के हर पल, हर दिन, हर रोज बनते हैं और जिम्मेदार नागरिक जो है, हमारे अधिकारी साहब हैं, उन सबको इस बात की जानकारी है, लेकिन फिर भी कोई उचित कार्रवाई नहीं की जाती है। हालाँकि इन दुकानों के आगे ये सब इसलिए लोगों को नज़र नहीं आता है कि यहाँ पर जो वाहन है ग्राहकों के, वे वाहन इन सब दुकानों के आगे खड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये पानी जो गंदगी है वह शहरवासियों को नज़र नहीं आता है। लेकिन इसकी बदबू के आलम को आपको इस वीडियो के मार्फत हम नहीं बता सकते हैं कि कितनी बदबू यहाँ पर आ रही है। इस बदबू की वजह से यहाँ के आसपास के लोग जो है, व्यवसायी है, वो भी परेशान है, उनकी भी परेशानी है, लेकिन किसी प्रकार से कोई भी कार्रवाई इस खबर के बाद भी नहीं होगी, क्योंकि इससे पूर्व में भी कई खबर हमने जिला पुलिस प्रशासन को अवगत कराते हुए भी बताई बनाई गई है और संबंधित दुकानदारों के द्वारा किए जा रहे अतिक्रमण को लेकर भी कई बार यहाँ पर खबरें बनाई गई है, लेकिन कोई भी जिम्मेदार विभाग या अधिकारी यहाँ पर मौके पर पहुंचकर किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं करता है। हालाँकि खबरों को देखने के बाद अपना मुंह रस्म दिखाई को करने जरूर अवश्य वहां पहुंच जाते हैं और पहुंचने के बाद केवल मात्र एक छोटी मोटी रस्म अदायगी कर कर मौके से चले जाते हैं, लेकिन आलम जस के तस बने रहते हैं और जो निम्न कर्मचारी हैं, जो साफ़ सफ़ाई की व्यवस्था करते हैं, उनको हम धन्यवाद देते हैं कि आखिरकार शहर के अंदर, शहर को साफ़ सुथरा रखने के लिए वे किस तरीके से अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, हालाँकि अभी गिराज समिति से एक गाड़ी यहाँ पर आई है और कोई करे न करे, वह अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर रहे हैं।